Hello student, welcome my YouTube channel learn and teach में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे turning moment diagram of four stroke single cylinder IC engine के बारे में कि ये क्या होता है, इसका यूज हम कहाँ करते हैं, इसका कंस्ट्रक्शन वो कैसे बना होता है, फाइनली जानेंगे इसका वर्किंग आखिर में ये काम कैसे करता है। स्टूडेंट अगर चैनल में नए आए हुए तो चैनल को कर लिए सब्सक्राइब, क्योंकि नए नए टॉपिक को हर दिन डिस्कस करते रहता हूँ डिप्लोमा लेवल की। तो चलिए स्टूडेंट सबसे पहले समझ लेते हैं क्या कि turning moment diagram of four stroke single cylinder means IC engine means internal combustion engine क्या होता है। अगर मैकेनिकल ब्रांच का आप स्टूडेंट है तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट भरा ये क्वेश्चन है, हर बार एग्जाम में पूछती है। तो ये क्वेश्चन बहुत ही बेहतरीन तरीका से मैं आपको समझा रहा हूँ, बहुत ही अच्छा तरीके से समझ लीजिए। आप एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आप इसे लिख पाइएगा, अटेम्प्ट कर पाइएगा, ठीक है। चलिए इसे एक्सप्लेनेशन से समझते हैं कि ये क्या होता है, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पर मैंने लिखी हुई है कि it is a graphically representation of the turning moment of crank effort for various position of the crank angle. कहने का मतलब का ये जैसे कि इंजन है और इंजन के अंदर जो क्रैंक है वो आखिर में कितना टॉर्क पैदा करता है, आखिर में कितनी वो एफर्ट पैदा करता है हमारा, जैसे कि ये मूवमेंट करती है जब क्रैंक 360 डिग्री पे, तो कितनी हद तक एफर्ट वहाँ पे जनरेट करता है, इस चीज़ को यहाँ पे ग्राफिकली रिप्रेजेंट करके आपको बता रहे हैं, ठीक है। पॉइंट में लिखी हुई क्या है कि in a four stroke cycle internal combustion engine there is one working stroke after a crank has turn through two revolution that is 720 degree. Means means कहने का मतलब है का ये जो Four Stroke जो साइकिल होता है एक तरह का इंटरनल कंबशन इंजन होता है जो वर्किंग करता है हमारा जो क्रैंक इसमें जो रिवोल्यूशन करता है, रोटेशन करता है 360 डिग्री दो बार रोटेशन करता है, मीन्स कुल मिला के 720 डिग्री यहाँ पे जब रोटेशन करता है तब जाके ये चार गो स्ट्रोक को पूरा करता है और तब जाके ये जो नजर आ रही है ग्राफिकली ये रिप्रेजेंट होती है वेरियस पोजीशन पर, ठीक है। जो मेरा Four Stroke जो इंजन होता है इसमें जो चार गो जो स्ट्रोक कौन कौन से ये पूरा करता है जो क्रैंक को यहाँ पर 720 डिग्री वो रोटेशन कराता है तब, ठीक है। तो जो पहला स्ट्रोक होती है वो हमारा होता है सक्शन स्ट्रोक, जो हमारा जो क्रैंक रोटेशन करता है जीरो से 180 डिग्री रोटेशन करता है, मीन जीरो से पाई रोटेशन करता है, ठीक है। सेकंड होता है कंप्रेशन स्ट्रोक, जिसे हम लोग 180 डिग्री और 360 डिग्री जब रोटेशन करता है हमारा क्रैंक तब जाके ये कंप्रेशन करता है। और थर्ड होती है हमारा वर्किंग स्ट्रोक, जिसे हम लोग एक्सपेंशन स्ट्रोक भी कहते हैं, जब हमारा क्रैंक यहाँ जो रोटेशन करता है 360 डिग्री से 540 डिग्री जब रोटेशन करता है तब जाके ये हमारे यहाँ क्रैंक ईच हमारा वर्किंग स्ट्रोक को पूरा करता है। हमारा फोर्थ होती है क्या एग्जॉस्ट स्ट्रोक, जो 540 डिग्री से 720 डिग्री जब रोटेशन करता है हमारा जो क्रैंक है तब जाके एग्जॉस्ट स्ट्रोक पूरा करता है, ठीक है। तो इस तो इसका यूज हम लोग ग्राफिकली चेक करने के लिए इंजन को किया जाता है कि हमारा सिलेंडर और पिस्टन कितने हद तक सही है, ठीक है। तो चलिए अब हम समझते हैं इसका कंस्ट्रक्शन के बारे में। आखिर में ये जो नजर आ रही है आपके सामने ग्राफिकली रिप्रेजेंटेशन जो डायग्राम है वो कैसे आपको बनाया जा सकता है वो आसानी तरीका से। सबसे पहले क्या करनी है आपको, जीरो लिखते हैं और यहाँ से हॉरिजॉन्टली एक लाइन खींचते हैं, वहां पे हम क्रैंक एंगल को दर्शाते हैं। मीन्स ये जो हॉरिजॉन्टली लाइन है वो क्रैंक एंगल हमें स्ट्रोक को हमारा बता रहा है, ठीक है, कि हमारा कितनी हद तक जो क्रैंक है वो रेवोल्यूशन कर रही है, कौन कौन पोजीशन पर हमारा एफर्ट लगा रही है, ठीक है। यहाँ पर वर्टिकली जो लाइन खींचेंगे वो हमें क्या बताएगी, टर्निंग मोमेंट बताएगी, मीन्स एक तरह का टॉर्क बताएगी कि हमारे कितनी हद तक टॉर्क उत्पन्न हो रही है हमारा इस सिलेंडर के अंदर।
अब इसे हम कहते हैं मीन टॉर्क बताएगी कि हमारा टॉर्क इससे नीचे आती है तो हमारा जो टॉर्क उत्पन्न हो रही है कम हो रही है, ठीक है। और इसके ऊपर में एक लाइन खींचेंगे जो मैक्सिमम टॉर्क लाइन हमें कहते हैं, जो हमें मैक्सिमम टॉर्क बताएगी कि हमारी जो टॉर्क है कितनी ज़्यादा उत्पन्न हो रही है, ठीक है। हम समझते हैं इसका वर्किंग के बारे में कि आखिर में ये वर्किंग कैसे करता है, किस तरह से नेगेटिव लूप और पॉजिटिव लूप उत्पन्न होता है, ठीक है। देखिए सबसे पहले क्या होती है यहाँ पे, जैसे कि ये क्या हमारा एक तरह का इंजन है और इंजन में ये लगी हुई एक तरह का सिलेंडर है, ठीक है। तो सिलेंडर में जो हमारा क्या होती है, सबसे पहले यहाँ पे हम सक्शन करते हैं। सक्शन कैसे होती है, सक्शन में जो हमारा लूप बनती है एक तरह का नेगेटिव लूप बनती है, लूप को यहाँ पे फंदा कहते हैं। और उसका जो नेगेटिव लूप बनता है, नेगेटिव लूप मीन्स बनने का मतलब जो हमारा लूप बनता है, जो यहाँ पे जो रिप्रेजेंट करते हैं ग्राफिकली, वो नीचे की ओर बनता है। और वहाँ पे जो हमारा क्रैंक जो यहाँ पर रोटेशन करता है वो जीरो से लेके वो 180 डिग्री यहाँ पर रोटेशन करता है क्रैंक, तब जाके यहाँ पर नेगेटिव लूप बनता है। और इसके थोड़ी सी ऊपर में यहाँ पे पॉजिटिव लूप भी बनता है। आखिर में ये नेगेटिव लूप बनता कैसे है, जैसे कि ये सिलेंडर है और सिलेंडर के अंदर जो हमारा एयर है वो क्या, उसकी जो प्रेशर वो कम होता है एटमॉस्फेयर के कारण, इसी कारण यहाँ पर नेगेटिव लूप बनता है। अब बाद में भले वो प्रेशर थोड़ी सी इंक्रीज होता है, जिसके कारण यहाँ पे हमारा पॉजिटिव लूप बन जाता है, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे सक्शन के दौरान यहाँ पे नेगेटिव लूप उत्पन्न होता है, क्योंकि जो प्रेशर कम होता है एटमॉस्फेयर में प्रेशर ज्यादा होता है जब हमारा क्रैंक जीरो से लेकर 180 डिग्री रोटेशन करता है तब, ठीक है। अब क्या होती है यहाँ पे कंप्रेशन स्ट्रोक। कंप्रेशन स्ट्रोक में क्या होती है, यहाँ पे large number of negative loop यहाँ पे उत्पन्न होता है। मीन्स यहाँ पर लार्ज नंबर पर नेगेटिव लूप इसलिए उत्पन्न होता है कि क्या होती है, हमारा पिस्टन नीचे से ऊपर की ओर जाती है, अंदर में एयर और फ्यूल का जो मिक्सचर होता है उसे क्या करती है, उसे कंप्रेस करती है और दोनों वाल्व बंद होने के कारण वो कंप्रेशन बाहर निकल नहीं पाती है, जिसके कारण जो हमारा प्रेशर बनती है मीन्स जो रिप्रेजेंट किया जाता है उसे नेगेटिव लूप के दौरान इसे रिप्रेजेंट किया जाता है। और वो जो हमारा क्रैंक जो रोटेशन करता है पाई से लेकर टू पाई तक रोटेशन करता है, ठीक है। अब आता है हमारा वर्किंग स्ट्रोक, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, एक तरह का एक्सपेंशन स्ट्रोक भी कहते हैं। इसमें क्या होती है, जो हमारा क्रैंक जब रोटेशन करता है 360 डिग्री से लेकर 540 डिग्री पे, तो क्या होती है वहाँ पे एक तरह का वर्किंग स्ट्रोक उत्पन्न होता है, मीन्स एक्सपेंशन होता है। मीन्स उसके कहने का मतलब है कि जो अंदर में जो स्पार्क प्लग के दौरान यहाँ पे जो हमारा कंबशन चैम्बर में इग्निशन उत्पन्न हो जाती है, मीन्स यहाँ पे जो एक तरह का हमें पावर मिलती है, मीन्स हमें हाई टॉर्क मिलता है, जिसके कारण क्या होती है हमारा जो लूप बनता है काफ़ी हाई बनती है और जो हमारा लाइनिंग पहुंच जाती है हमारा मैक्सिमम टॉर्क लाइन में पहुंच जाती है, जिसे हम लोग पॉजिटिव लूप कहते हैं। मीन्स ये बहुत ही ज़्यादा प्रेशर बनाती है, प्रेशर बनती है जो हमारा सिलेंडर के अंदर जो बर्न गैसेस होती है बहुत ज़्यादा हाई मात्रा में यहाँ पे हमें एक टॉर्क उत्पन्न करता है। फाइनली होती है यहाँ पे एग्जॉस्ट स्ट्रोक, जो हमारा जो क्रैंक है जब रोटेशन करता है तो चालीस डिग्री से लेकर सात सौ बीस डिग्री तक यहाँ पर रोटेशन करता है, तो क्या होती है यहाँ पे नेगेटिव लूप भी थोड़ी सी उत्पन्न होती है और थोड़ी सी यहाँ पे पॉजिटिव लूप भी उत्पन्न होती है। ये कब होती है, जैसे बर्न गैसेस होती है, बर्न गैसेस होने के कारण क्या होती है, जो अंदर में जो प्रेशर होती है थोड़ी सी कम होने के कारण यहाँ पे नेगेटिव लूप बन जाती है। और जैसे ही यहाँ पे हमारा एग्जॉस्ट जो वाल्व यहाँ पे ओपन होती है तो क्या होती है, जो बर्न गैस होती है अचानक निकल जाती है, जिसके कारण यहाँ पे पॉजिटिव लूप बन जाती है। तो इस तरह से यहाँ पे नेगेटिव लूप बनता है, पॉजिटिव लूप बनता है एग्जॉस्ट स्ट्रोक के द्वारा। इस तरह से टर्निंग मोमेंट का डायग्राम इस तरह से बनाया जाता है और इस तरह से ये सब का वर्किंग होता है। इस तरह से इसे ग्राफिकली हमें रिप्रेजेंट करना पड़ता है। मुझे आशा है कि Turning Moment Diagram के बारे में बढ़िया तरह से समझ चुके होंगे कि four stroke IC engine internal combustion engine में किस तरह से वर्क होता है और किस तरह से इसे रिप्रेजेंट हम करवाते हैं। तो मैंने Four Stroke Petrol Engine और Four Stroke Diesel engine के बारे में बढ़िया तरीके से बताया है। आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां जरूर जाकर वीडियो को देखें। तो मुझे आशा है कि ये टॉपिक आपको समझ में आ गई। तो वीडियो देखने का thank you. Channel में नया हो तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को कर दीजिए लाइक। धन्यवाद।